Mat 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 का हिंदी अर्थ होता है कालीन, ठाट, आसन, चटाई। आइए दोस्तों, आज हम इस Word को समझेंगे कुछ एग्जाम्पल के साथ। The pet sat on the mat. इसका हिंदी अर्थ होता है पालतू चटाई पर बैठ गया। इसी तरह दूसरा एग्जाम्पल है हमारा He dropped to the mat. इसका हिंदी अर्थ होता है वो चटाई पर गिरा। इसी तरह तीसरा और आखिरी एग्जाम्पल है हमारा There is no bath mat. इसका हिंदी अर्थ होता है नहाने की चटाई नहीं है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इन एग्जाम्पल के माध्यम से Mat का हिंदी अर्थ काफ़ी अच्छे समझ गए होंगे। दोस्तों, ऐसे ही अंग्रेजी शब्दों को हिंदी में समझने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।